Hello everyone, welcome to my YouTube channel Technical Civil Engineer. Friends, Technical Civil Engineer YouTube channel में आज का जो वीडियो लेक्चर है उसमें हम बात करेंगे how to calculate base और जो है foundation of breast wall. Friends, अगर आप साइट पर वर्क करते हैं तो आपको पता है आप एक साइट इंचार्ज हैं, आप एक साइट इंजीनियर हैं या आप जो है फ्रेशर हैं, यानी कि डिप्लोमा पास आउट करके आप जो है साइट पर वर्क कर रहे हैं, तो आपको पता है कि वहाँ पे जो है आप इस तरीके से जो है ब्रेस्ट वॉल बनवाते हैं तो ब्रेस्ट वॉल का आपका जो है कितना बेस रहेगा या फाउंड या बेस की जो विड्थ है या जो Foundation की विड्थ है वह कितनी रहेगी, आपको जो है फाइंड आउट करना आना चाहिए। फ्रेंड्स, होता क्या है कि जो ज़्यादातर जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट होते हैं तो उन्हें क्या होता है कि जब ब्रेस्ट वॉल का जो टॉप होता है उन्हें जो है वॉल का टॉप 0.60 मीटर यानी कि 60 सेंटीमीटर जो है देना होता है, तो वो आपको जो है ड्राइंग दे देंगे या आपसे कहेंगे कि हमें टॉप जो है 60 सेंटीमीटर यानी कि दो फीट का 0.60 मीटर जो है चाहिए। और आपको उस केस में वॉल की हाइट आप साइट पर बनवा रहे हैं तो आपको वॉल की हाइट पता होगी। तो उस केस में अगर कोई भी साइट इंचार्ज आता है, आप किसी कॉन्ट्रैक्टर के, हो सकता है कि आप किसी कॉन्ट्रैक्टर के अंदर जो है कार्य कर रहे हो, तो क्या होता है कि आपको अगर साइट इंजीनियर आके पूछ दे आपकी वॉल जो है तीन मीटर हाइट की है, टॉप आपने जो है zero point six zero metre आपने रखा है, आपने बेस कितना रखा है इसका, आपसे पूछा जा सकता है। वो केवल एक ऐसी जो है आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि इन्होंने बेस जो है कितना प्रोवाइड किया है। तो फ्रेंड्स, आपको पता होना चाहिए कि हमारा जो है इस कैलकुलेशन के हिसाब से कैसे जो है बेस जो हमारा है वह जो है आपका, अगर अगर फ्रेंड्स मैं बात करूं केवल जो है इस पोर्शन की, यानी कि ये टॉप है वॉल का, केवल जो है एक साइड हमने वन रेशियो थ्री का जो है स्लोप प्रोवाइड किया गया है और इस तरीके से तब आपका जो विड्थ होगा यानी कि बेस जो आपको विड्थ मिलेगी या Foundation विड्थ मिलेगी उस केस में आपकी 1.59 मीटर रहेगी। कैसे रहेगी, दो मेथड्स के जरिए जानेंगे और दोनों मेथड फ्रेंड्स काफ़ी जो है यूजफुल हैं। आप जब भी साइट पे जाएंगे इन दोनों मेथड्स का आपको यूज करना होगा। तो फ्रेंड्स जान, अभी जानेंगे इस वीडियो से कैसे हम फाइंड आउट करेंगे। अगर फ्रेंड्स होता क्या है कि अगर एक ओपन स्पेस की हम बात करें, यानी कि खुला स्पेस है, यहाँ पे जो आप ये डायग्राम देख रहे हैं इसमें क्या है कि ये आपका क्या है हिली साइड है कोई, उस ओर क्या है ब्रेस्ट वॉल बनी है मान लीजिए, तो ये ये जो सामने की ओर है ये इसका जो है टो साइड है, यानी कि इसमें वन रेशियो थ्री का स्लोप प्रोवाइड किया गया। बट क्या है बैक साइड जो है हमने बैक फिल किया है, यानी कि सॉइल फिल की है, तो इस केस में क्या है इधर तो स्लोप प्रोवाइड होगा नहीं, केवल जो है टो साइड यानी कि फ्रंट साइड इधर की ओर जो है वन रेशियो थ्री का स्लोप हमने प्रोवाइड किया। इसमें जो है पूरा जो है प्रॉपर वन रेशियो थ्री का स्लोप प्रोवाइड नहीं हुआ है। तो टॉप जो देखिए इसका जो है zero point six zero metre है, यानी कि सिक्सटी सेंटीमीटर का है। बट फ्रेंड्स अगर क्या होता है एक ओपन स्पेस होता, कोई खुला स्थान होता, वहाँ पर आप जो है इस तरीके से ब्रेस्ट वॉल को जो है बना रहे हैं, तो उस केस में क्या हुआ आप जो है लेफ्ट और राइट दोनों पोर्शंस में क्या करेंगे वन रेशियो थ्री का जो है स्लोप जो है प्रोवाइड करेंगे। टॉप आपका जो है zero point six zero metre यानी कि सिक्सटी सेंटीमीटर ही रहेगा। बट आपको करना क्या है कि उस केस में अगर आपको बेस जो है फाइंड आउट करना है या बेस विड्थ फाइंड आउट करनी है या आपको Foundation विड्थ फाइंड आउट करनी है तो आप कैसे करेंगे।
तो यहाँ पे जो है हम एक केवल जो है एग्जांपल के थ्रू इसे जो है समझेंगे। सबसे पहले आप बात कीजिए कि यहाँ देखिए जो आपका गिवन that है, क्या है कि वॉल टॉप विड्थ आपके पास जो है zero point six zero metre की है और जो आपकी वॉल हाइट है वह जो है आपकी थ्री मीटर आपको गिवन है। स्लोप आपका वन रेशियो थ्री यानी कि one by three vertical horizontal, ये आपका हो गया ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री और so calculate wall base. First method के ज़रिए देखिए आप कैसे फाइंड आउट करते हैं। आपका स्लोप वन रेशियो थ्री है, यानी कि ये आपका हो गया, यहाँ से वन बाई थ्री करेंगे ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री, यानी कि यहाँ से आपको जो है एन की वैल्यू फाइंड आउट होगी। यानी कि ये जो स्लोप है वन रेशियो थ्री, ये आपकी ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री जो आपको फाइंड आउट हुई, ये आपकी एन की वैल्यू है। और आपको पता है कि जो हाइट है या जो डेप्थ है वो आपको जो है गिवन है, यानी कि थ्री मीटर, तो आप जो है एन को जो है डी के साथ मल्टीप्लाई कीजिए, आपका एन डी फाइंड आउट हो जाएगा। और जो एन डी आप फाइंड आउट करेंगे वह आपका यह है, ये जो आपका 90 डिग्री आपने जो यह बनाया है, यहाँ से यहाँ तक की जो आपकी विड्थ है यह आपकी जो है एन इंटू डी, यानी कि आपके पास जो है ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री इसकी वैल्यू होगी। उसके बाद जब आपके पास एन डी फाइंड आउट हो गया तो हमने क्या करना है, इस एन डी को मैं इस टॉप वाली विड्थ को जो है प्लस कर देना है, इन दोनों का जो है ऐड कर दो आप, zero point six zero metre यहाँ से यहाँ तक ये, और एन डी हो गया आपका ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन, तो दोनों को आप ऐड करोगे तो आपका हो गया one point five nine metre. But क्या होगा, इन ओपन स्पेस आप जो है ओपन स्पेस में इस तरीके से ब्रेस्ट वॉल बना रहे हैं और दोनों ओर जो है लेफ्ट राइट दोनों पोर्शंस में क्या है आपने वन रेशियो थ्री का जो है स्लोप प्रोवाइड किया है, तो उस केस में जो टोटल बेस विड्थ आपको देखने को मिलेगी 1.92 मीटर जो है देखने को मिलेगी। क्यों? क्योंकि जो आपका एनडी पोर्शन राइट साइड है, यही एनडी पोर्शन आपका क्या होगा लेफ्ट साइड भी होगा, तो उस केस में आपकी जो बेस विड्थ है वो आपकी 1.92 मीटर जो है बढ़ जाएगी, या टोटल विड्थ जो है 1.92 मीटर होगी। दूसरी मेथड्स की बात करेंगे। दूसरी मेथड्स में क्या है फ्रेंड्स, आपका जो है जनरली एक फॉर्मूला होता है बेस निकालने के लिए, यानी कि जब आप वॉल का बेस फाइंड आउट करते हैं तो क्या करते हैं, आपकी टोटल जितनी हाइट है उस वॉल की उसको जो है स्लोप से डिवाइड कर दीजिए, यानी कि न्यूमरेटर में आपका हाइट रहेगा, डिनोमिनेटर में आपका स्लोप रहेगा, प्लस जो है टॉप को जो है ऐड कर दीजिए। अगर आपका 60 सेंटीमीटर यानी कि 0.60 मीटर का आप टॉप है तो उसको इसमें ऐड कर दीजिए। हाइट आपकी इस वॉल की थ्री मीटर है, स्लोप आपका वन बाई थ्री है तो डिनोमिनेटर में थ्री रख दीजिए, प्लस ज़ीरो पॉइंट सिक्स ज़ीरो आपका जो है मीटर जो है आपका वॉल का टॉप है। तो आप इसकी जब कैलकुलेशन करेंगे, एलसीएम वगैरह लेंगे तो लास्ट आपको जो है विड्थ जो आपको मिलेगी इस केस में आपको कितनी मिलेगी, 1.60 जो है मीटर मिलेगी। यानी कि जो 1.60 मीटर है ये हम बात कर रहे हैं केवल कितनी फ्रेंड्स, केवल जो है यहाँ तक की, यानी कि केवल हमने वॉल के एक साइड जो है वन रेशियो थ्री का जो है स्लोप प्रोवाइड किया है और ये आपका जो है यहाँ से यहाँ तक की जो आपको मिलेगी यह आपको 1.59 या 1.60 मीटर के अप्रोक्स जो है आपको बेस मिलेगा। बट दोनों केस में अगर जो है लेफ्ट राइट दोनों पोर्शंस में आप वन रेशियो थ्री का अगर स्लोप प्रोवाइड करते हैं तो उस केस में आपके पास जो है टोटल जो आपकी विड्थ रहेगी वॉल की, यानी कि दीवार की जो आपका बेस का पूरा जो आसार रहेगा उसकी जो चौड़ाई रहेगी वह आपका जो है 1.92 मीटर रहेगा।
फ्रेंड्स, इनको बताने का जो मेन पर्पस था वह यही है कि अगर जो है आप साइट पर किसी कॉन्ट्रैक्टर के अंदर जो है काम करते हैं, साइट engineer साइट पर आते हैं तो आपसे पूछते हैं कि आपकी वॉल की हाइट इतनी है, टॉप आप इतना देना चाह रहे हैं, तो उस केस में आपका Base कितना है। अब पता चल रहा है आपने Base वहाँ कम दिया है, लगभग जो है एक मीटर के ही अप्रोक्स आपका Base है, आपने कह दिया कि नहीं एक मीटर प्रोवाइड किया है, तो उस केस में क्या हो जाएगा, जो भी साइट engineer है वह आपकी जो है जो भी आपकी वीकनेस है इस कंस्ट्रक्शन में उसको जो है पकड़ लेंगे और आपको जो पेमेंट होगा वो केवल जो है वन मीटर आसार के हिसाब से जो है होगा। तो उस केस में क्या होगा, आपकी जो क्वालिटी होगी कॉन्ट्रैक्टर की वह जो है ख़राब होगी। तो डिपार्टमेंट जो है काफ़ी चीज़ों पर जो है नज़र बनाए रखता है, तो आपको जो है एक साइट engineer होने के नाते इन ये चीज़ें जो है आनी चाहिए। और फ्रेंड्स इसमें देखिए जो वन रेशियो थ्री का जो स्लोप प्रोवाइड किया गया है, यह जो है कैसे प्रोवाइड किया जाता है साइट पर वॉल पर, उसके लिए जो है मैं केवल जो है एक अलग से जो है लाइव लाइव लेक्चर लेके आऊँगा, उसमें बात करेंगे वन रेशियो थ्री का जो है सूते प्लस जो है आपका प्लम्बॉब यानी कि साहुल के हेल्प से वन रेशियो थ्री का स्लोप जो है कैसे प्रोवाइड किया जाता है, वह जो है लाइव साइट एग्जाम्पल के थ्रू ही समझ में आएगा। यहाँ पर केवल आप जो है आपकी ब्रेस्ट वॉल बन रही है उसका जो आप Base है यानी कि Base यानी कि आधार की चौड़ाई यानी कि जो आपका आसार है उसकी चौड़ाई आप कैसे निकालेंगे, उसके लिए जो है दो मेथड्स के जरिए हमने बात किया। फ्रेंड्स मुझे लगता है कि आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल रहा होगा। If you found this video useful then please जो है subscribe, like and share. Thank you for watching.